हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आई होप आप अच्छे से होंगे। मेरे बच्चे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हमारी चल रही है, तो अभी मैं आपको चैप्टर नंबर ट्वेल्थ करा रहा हूँ आपकी एनसीईआरटी से, that is areas related to circle. अभी इसके हमारे, अ, थ्री लेक्चर्स हुए, जिसमें मैंने फर्स्ट लेक्चर में इसके जितने भी फॉर्मूले हैं वो सारे डिस्कस किए थे। देन सेकंड लेक्चर में 12.1 एक्सरसाइज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फिर 12.2 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो अभी हम 12.3 स्टार्ट कर रहे हैं, राइट। इससे पहले मैं 5 चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको करवा चुका हूँ। ये हमारा 6 चैप्टर चल रहा है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज का। तो जो चैप्टर मैं आपको करवा चुका हूँ उसमें आपका स्टैट कवर हो चुका है, ट्रिग्नो के दोनों कवर हो चुके हैं, trigono and application of trigono. उसके बाद मैंने आपको Surface Area and Volume ये चैप्टर भी पढ़ा दिया है, एंड देन Circle. तो ये 5 चैप्टर्स मैं अपने कंप्लीट कर चुका हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज के, 6 चैप्टर पे हैं। तो मेरे बच्चे 1 मंथ का टाइम आपके पास बचा हुआ है, बस यही फेब मंथ है। जितना भी मतलब टाइम है सिर्फ आप अपनी स्टडी पे फोकस करें। इधर उधर अगर आप मोबाइल में अभी भी घुसे हुए हैं, प्लीज़ बाहर आ जाओ उस मोबाइल से, या फिर किसी भी और अदर एक्टिविटी में हो उससे बाहर आ जाओ और अपनी final exam की प्रिपरेशन अच्छे से करो। मैंने अपनी टेस्ट सीरीज भी स्टार्ट कर रखी है, बच्चों के हम टेस्ट भी कंडक्ट कर रहे हैं। बट अगर आप मेरे तक नहीं पहुंच पा रहे हो तो यार ये जो Important Questions मैं आपको बता रहा हूँ, बस आप इनको फॉलो अप करो, इनको अच्छे से प्रिपेयर करो। प्लस जो मेरी शीट्स अभी Telegram channel पे अपलोड होंगी आप उनको थॉरली सॉल्व करना। स्टैट की जो शीट है वो मैं वहाँ पे अपलोड कर चुका हूँ अपने Telegram channel पर। तो स्टैट का बस उतना ही मटेरियल करना है जितना मेरी शीट पे मिल रहा है, और बाकी चैप्टर्स की भी शीट्स ऑलमोस्ट बन गई हैं। मैं बस विद इन 1-2 डेज आपको पास ये शीट्स पहुंचाने वाला हूँ, ठीक है। तो आज के लेक्चर में हम एक्सरसाइज 12.3 की दो एग्जाम्पल्स हैं वेरी इंपॉर्टेंट, वो दो एग्जाम्पल्स हम डिस्कस करेंगे। थोड़ा मैं, अ, शॉर्ट ट्रिक में करवाऊंगा, मतलब लेंथी नहीं करें हम क्वेश्चन को, जैसा मैं करवाऊंगा सिंपल इजी और शॉर्ट ट्रिक से, वैसे ही आपको फाइनल बोर्ड एग्जाम में लिखना है अगर इन दोनों में से कोई भी एग्जाम्पल आपको आती है, ठीक है। ज़्यादा लेंथी नहीं, कंफ्यूज नहीं करना आपको, ठीक है। ज़्यादा थ्योरी नहीं लिखनी होती आपने सोल्यूशन में। टीचर जो चेक करता है वो भी थोड़ा सा इरीटेट हो जाता है कि कितना फिलोसफी झाड़ दी है सोल्यूशन में, उतना नहीं लिखना होता है, टू द पॉइंट आपको आंसर देना होता है। तो जैसे मैं दो क्वेश्चन ये सॉल्व करूंगा बस ऐसे ही आपको करना है। बाकी इसकी एक्सरसाइज के जो क्वेश्चंस हैं उसमें, अ, 4-5 क्वेश्चंस बनेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो मैं नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में आपने कवर कर दूंगा, ठीक है। तो आज हम सिर्फ इसकी दो एग्जाम्पल्स करेंगे and they are very important examples. तो सबसे पहले तो एग्जाम्पल नंबर 4, इसका फिगर मैंने अभी नहीं बनाया है, तो अभी जैसे जैसे स्टेटमेंट पढ़ते हैं फिगर बना, बना देंगे। हो सकता है एग्जाम में आपको फिगर ही ना आए, तो फिगर कैसे बनाना है वो भी आप यहाँ पे अंडरस्टैंड करें। The question is, you can read this question.
Two circular flower beds have been shown on the two sides of the square ABCD. तो पहले तो आप स्क्वायर बना दीजिए जिसकी साइड आपकी 56 मीटर दे रखा है। दिस इज स्क्वायर, राइट। हर एक साइड इसकी 56 है। इसके, अ, end to end, end to end क्या है, अ, circular flower beds have been shown on the two sides. कोई भी दो साइड्स के एंड में सर्कुलर फ्लावर बेड्स बना दिए, यानी ये पार्क है तो इसके, अ, दो साइड्स के एंड में सर्कुलर पोर्शन में भी कुछ पार्क कुछ लॉन बनाया हुआ है। फिर कह रहा है if the centre of each circular flower bed is the point of intersection of the diagonals of the square lawn. जो सर्कुलर फ्लावर बेड्स आपको एंड टू एंड बनाना है, साइड्स पे बनाना है, उन सर्कुलर फ्लावर बेड्स का जो सेंटर है वो यहाँ डायगोनल का इंटरसेक्शन पॉइंट है। यानी आपको कंपास रखनी है ओ पे और रेडियस लेना आपको इतना, ये जितना मैं यहाँ पे शेड कर रहा हूँ इसको डार्क कर रहा हूँ, इतना रेडियस लेना है। फिर आपने एक Circle बनानी है, semi circle, it is like this. तो ये सेमी Circle, ये जो सेमी Circle मैं बना रहा हूँ इसका जो डायमीटर है वो ये साइड मत समझ लेना, ठीक है, ये साइड इसका डायमीटर नहीं, ये थोड़ा ही पोर्शन कवर कर रही है, यानी ये सेगमेंट टाइप है कुछ। तो डायमीटर कितना है, पूरा जो डायगोनल है वही इसका डायमीटर है। तो डायगोनल के सेंटर पे पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन पे कंपास रखोगे तो जितना हाफ डायगोनल है उतना रेडियस बनेगा। तो आपने ऐसे इसको बना देना है, ठीक है। और दूसरी तरफ भी सेम फिगर वैसे गिवन है तो मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ कि फिगर बनेगा कैसे। That's all. This is a flower bed. तो आपको इसको, इसका पूरा ही एरिया निकालना है। Find the sum of areas of the lawn, यानी जो स्क्वायर लॉन है उसका एरिया भी निकालना है। वो तो बड़े आराम से निकल जाएगा स्क्वायर लॉन का, क्योंकि जो स्क्वायर लॉन है वो, अ, उसका एरिया तो you know side square, side is given, तो 56 का स्क्वायर वो तो आ ही जाएगा। तो प्रॉब्लम है जो साइड में ये जो स्क्वायर लॉन है इसका एरिया आप कैसे निकालोगे। तो क्वेश्चन को करने के दो तीन तरीके हैं, जो सिंपलेस्ट वे है मैं उसी वे से आपको करवा रहा हूँ। एंड किसी भी तरीके से इस क्वेश्चन को करो, आपको सिर्फ इसमें एक ही चीज फाइंड करनी है। ये जो सर्कुलर फ्लावर बेड बनाया गया है जिसका रेडियस, इसका मैं नाम रख लेता हूँ स्क्वायर का ए बी सी डी, जिसका रेडियस ओ डी है या फिर ओ सी है या फिर ए ओ है या फिर ओ बी, बस आपको ये रेडियस फाइंड करना है। अगर आपका ये रेडियस आ जाता है तो किसी भी तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। तो मेन काम इसमें रेडियस फाइंड करने वाला ही है, ठीक है। तो सबसे पहले हम रेडियस पे ही फोकस करते हैं कि रेडियस हम इसका कैसे फाइंड करेंगे। मेरे बच्चे, स्क्वायर की एक प्रॉपर्टी है कि उसके जो डायगोनल्स हैं वो आपस में बाइसेक्ट करते हैं, साथ में 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं। तो ये बात आपको स्क्वायर के बारे में पता होनी चाहिए। तो सोल्यूशन हम यहीं से स्टार्ट करेंगे रीजन देते हुए। As we know Diagonals of a square, diagonals of a square bisect each other, bisect each other at 90 degree. तो इसका मतलब जो एंगल ओ पे जितने भी एंगल, ये फोर एंगल्स बन रहे हैं सब 90 डिग्री के एंगल है। तो एंगल जो डी ओ सी ये भी 90 डिग्री का है। Is it clear? तो अगर ये एंगल 90 डिग्री का है और डायगोनल बाइसेक्ट भी करते हैं तो हम यहाँ पे ओ सी एंड ओ डी किसी का भी लेंथ आराम से फाइंड कर लेंगे। अब वो कैसे मेरे बच्चे, देखो इधर, हेयर आप ओ डी या फिर ओ सी को कुछ लेट कर लो, तो मानो हमने उसको एक्स मान लिया, जो दोनों सेम होंगे क्योंकि डायगोनल्स की लेंथ भी इक्वल होती है, जब वो बाइसेक्ट होंगे उसके जो पार्ट्स होंगे वो भी इक्वल होंगे, तो जो ओ डी और ओ सी है इनकी लेंथ सेम ही होगी, तो मैंने एक्स मीटर कंसीडर कर ली। Is it clear? तो रीजन इसका ऊपर हम दे चुके हैं, diagonal bisect each other at 90 degree. एक लाइन और लिख सकते हो, diagonals of the square are equal, वो भी लिख सकते हो। Okay, now in right angled triangle D O C, इसमें आप पाइथागोरस थ्योरम लगाइए बाय पीजीटी, लगाइए पीजीटी। तो 90 डिग्री के सामने वाला जो डीसी है वो हाइपोटेन्यूज हो गया, तो डीसी का square is equal to OD square plus OC square. तो यहाँ पे डीसी का वैल्यू हमें गिवन है जो है 56 का स्क्वायर, ओडी और ओसी इक्वल है और दोनों को हमने एक्स माना हुआ। आते समझ, तो बस यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल जाएगी। तो मेरे बच्चे two x square is equal to fifty six का स्क्वायर, और 56 का स्क्वायर ओपन करने की जरूरत नहीं है, आप लगो 56 into fifty six, no need, इसको आप ऐसे ही रखो। एक्स स्क्वायर हमारे पास आ गया 56 into fifty six divide by two, इसको आप कैंसिल कर सकते हो, यहाँ पर आ जाएगा आपका 28। तो हमारे पास एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू है वो 56 इंटू ट्वेंटी एट। बहुत मन कर रहा है रूट बनाने का तो बना लो, कोई दिक्कत नहीं है ऐसे। और रूट बनाने के बाद आप इसको थोड़ा फैक्टराइज भी कर सकते हो, जैसे 56 है तो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स होता है, ये 28 है, ये फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट होता है। तो हमारे पास यहाँ सेवन का पेयर बन गया तो वो बाहर आ गया, अंदर एट इंटू फोर बचा है तो उसको भी आप एट को लिख सकते हो फोर इंटू टू, फिर फोर का पेयर आ गया तो फोर भी बाहर आ जाएगा, सेवन इंटू फोर अंदर सिर्फ टू बचेगा, यानी जो एक्स है वो twenty eight root two metre आ गया। तो ये जो एक्स आया यही रेडियस ऑफ Circle है जिसे हम ढूंढ रहे थे। Radius of circle is 28 root two metre, R से इसको डिनोट कर लो। तो इस एग्जाम्पल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है, आपको रेडियस फाइंड करना है। देखो कितने आसानी से हमने इसको फाइंड कर लिया। अब आपका जो रिक्वायर्ड एरिया वो तो कंप्लीट ही है, पूरा स्क्वायर भी लेना है और साइड में जो फ्लावर बेड सेगमेंट जैसा दिख रही है वो भी लेना है। बट इसमें सेगमेंट का फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, बिना सेगमेंट का फॉर्मूला लगाए भी ये हो जाएगा। आपने क्या करना है, ओ से डी जाते हुए सर्कुलर पार्ट को लेते हुए, जिसे मैं ये रेड कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ, मेरे बच्चे ये एक सेक्टर है, ये एक सेक्टर है Circle का जिसका सेंट्रल एंगल 90 डिग्री का है। तो एक आपका सेक्टर का ये एरिया निकलेगा और सिमिलर सेक्टर इसके अपोजिट बैठा हुआ है, इसका एरिया भी निकलेगा। देखो कितना पोर्शन हमने निकाल दिया, और यहाँ पर ये जो दो ट्राइंगल्स दिख रही हैं इन दोनों का एरिया भी निकालना है, तो पूरा लॉन विद फ्लावर बेड सबका एरिया आ जाएगा। यानी दो सेक्टर और दो ट्राइंगल्स का अब आपको एरिया प्लस करना है बस। यहाँ पर आपको लिखना है डायरेक्ट रिक्वायर्ड एरिया, तो आपको क्या लिखना है, area, areas of two sectors, दो सेक्टर्स हैं, plus area of two triangles. कोई नेमिंग वगैरह बताने की जरूरत नहीं है, बस इतना लिख दो और उसके बाद बस आप सेक्टर के फॉर्मूले लगा दीजिए। एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, theta by 360 pi r square, क्योंकि दो हैं तो इसको टू से इंटू कर दिया। ट्राइंगल जो है 90 डिग्री वाली है तो दोनों का फॉर्मूला लगेगा one by two base into height, क्योंकि दो ट्राइंगल है तो इसलिए टू से इंटू कर दिया। मेरे बच्चे टू थीटा का वैल्यू है 90 डिग्री, 360 पाई अगर मेंशन है तो ठीक है, then you can take 22 by seven. Radius, radius बोले तो ये जो 28 रूट टू आया इसका स्क्वायर, तो इसका स्क्वायर हमने पहले ही निकाला हुआ है, ये 56 इंटू एट, तो ये वैल्यू आप यहाँ पे डायरेक्ट डालो, रूट वाली वैल्यू डालने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर रेडियस का स्क्वायर जब मैं करूँगा तो मैं लिखूंगा 56 इंटू ट्वेंटी एट प्लस ये टू टू कैंसिल हो गया, बेस और हाइट, भाई ये राइट ट्राइंगल का बेस और हाइट क्या है, ओडी और ओसी ही बेस और हाइट है दोनों, और ओडी और एसी कौन है, रेडियस है, तो रेडियस इंटू रेडियस ही हो गया एक तरह से, ठीक है, यानी 28 into root two, twenty eight into root two, तो वो कितना बैठेगा आपका, यानी 56 इंटू ट्वेंटी एट ही आपको लिखना है यहाँ पर, 56 into twenty eight. Is it clear? बस खत्म। इसको आप कर दीजिए simplify, you will get your answer. थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं यहाँ पर, नाइन फोर ज़ा टू से गया टू, यहाँ पे आ गया इलेवन, सेवन ने इसको काटा तो यहाँ आ गया फोर, तो आपके पास बच रहा है इलेवन फिफ्टी सिक्स और फोर। इसकी कैलकुलेशन में यहाँ पर है fifty six into twenty eight. बड़े बड़े नंबर मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, मैंने 56 कॉमन ले लिया, पीछे बचा इलेवन इंटू फोर और यहाँ पर है ट्वेंटी एट, ठीक है, तो 56 बाहर है, इलेवन इंटू फोर और ट्वेंटी एट, तो फोर्टी फोर और ट्वेंटी एट, इसको प्लस कर लो, Eight and four twelve, one carry, four and two six and one seven. तो फिफ्टी सिक्स और सेवेंटी टू को आप इंटू करो, you will get your answer metre square. Is it clear? बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, ठीक है। यहाँ पे जैसे मैंने बेस इंटू हाइट जो 56 इंटू 28 लिखा है, तो ये मत समझना कि बेस 56 और हाइट 28 है, दोनों भाई यही हैं, 28 रूट टू इंटू 28 रूट टू। तो जब 28 into root two, twenty eight into root two लिखोगे वो 56 रूट टू ही आएगा। Is it clear? यहाँ पे यहाँ से लिख दिया था। तो I hope this example is clear, very simple. एक बार अपने हाथों से प्रैक्टिस करो, याद ही हो जाएगा आपको ये question. Now the next is example number 6 is also very important. थोड़ी कंफ्यूजन भी होती है इसमें स्टूडेंट्स को, बट सिंपल वे में आप समझो यहाँ पर कैसे करना है। Find the area of the shaded region. Shaded region अभी मैं यहाँ पे बना देता हूँ। फिलहाल देखें ए बी सी डी एक स्क्वायर है, उसको बनाएंगे। ये हमारा स्क्वायर आ गया, ठीक है। फिगर नहीं भी दी है, जो भी यहाँ पर स्टेटमेंट दी है उससे आप बना सकते हो फिगर। तो मैंने स्क्वायर बना दिया पहले। फिर कह रहे हैं semi circles are drawn with each side of the square as a diameter. अब क्या किया है, सेमी सर्कल्स बनाई गई हैं इस स्क्वायर के अंदर, उसमें सेमी, हर एक सेमी Circle का जो डायमीटर है स्क्वायर की साइड बनी हुई है, यानी जितने भी ये साइड्स दिख रही हैं आपको फोर साइड्स, ये फोर डायमीटर्स बन जाएंगे फोर सेमी सर्कल्स के लिए। अब वो सेमी सर्कल्स बनानी कैसी है, देखो देखो एडी है डायमीटर, तो मिड पॉइंट जो इसका होगा वो रे-, अ, Circle का सेंटर बन जाएगा। तो आपने रखनी कंपस यहाँ और इसका हाफ ओपन करना है और ऐसे सेमी Circle बना देनी लाइक this, और दूसरी तरफ भी सेम ऐसे बना देनी। ये दो सेमी सर्कल्स बना दी, ऐसे दो और सेमी सर्कल्स बनानी है जब आपने डायमीटर डीसी कंसीडर किया है और कंपस रखी है इस पॉइंट पर और ऐसे बना दी। फिर आपने ए बी डायमीटर कंसीडर किया है और ऐसे बना दी। तो ये जो फोर रीजन से दिख रहे हैं आपको फूल की पत्तियों जैसे, ये वाला जिसको मैं शेड कर रहा हूँ, ये है वो डिज़ाइन जिसका एरिया आपको फाइंड करना है। I hope अब आप डायग्राम बना सकते हो बड़े मजे से, ठीक है। सेमी सर्कल्स बनानी है आपको फोर, डायमीटर जो है, जो साइड्स हैं वो डायमीटर बनी हुई, दो दो करके आप बनाएं सेमी सर्कल्स, तो ऐसे फूल की पत्तियां आपकी बन जाएंगी। क्लियर? अब आपको क्या करना है, सामने दिख रहा है यार स्क्वायर में से जो अनशेडेड एरिया, जब ये माइनस होगा तो शेडेड वाला आ ही जाएगा ये फूल की पत्तियों का एरिया। तो स्क्वायर में से आपको अनशेडेड माइनस करना है, लेकिन यहाँ पर अनशेडेड को पहले आपको फाइंड करना पड़ेगा। इनका नेमिंग कर लेते हैं, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है, यानी फोर अनशेडेड रीजन्स हैं। इनको कैसे फाइंड करना है, बहुत सिंपल है। तो यहाँ पर मैं पहले फाइंड करता हूँ अनशेडेड रीजन, जहां फिर सिंपली लिखो रीजन 1 एंड 3। अपोजिट वाले निकाल सकते हो आप, बगल वाले नहीं, एडजेसेंट नहीं निकलेंगे। जैसे फर्स्ट और थर्ड को आप फाइंड कर सकते हो इजीली, या फिर सेकंड और फोर्थ पार्ट को इजीली फाइंड कर सकते हो। किसी एक ही, अ, मतलब एक ही पेयर को फाइंड करना है, जहाँ 1 3 को फाइंड कर लो, या फिर सेकंड और फोर्थ को कर लो, दूसरा वाला सिमिलरली लिखना है। तो मैं फर्स्ट और थर्ड को फाइंड कर रहा हूँ। Area, areas of region 1 and 3, यानी ये अनशेडेड निकालना है 1 और ये थर्ड। तो हमको क्या करना है, पूरे स्क्वायर में से ये जिस पे मैं अभी पेन घुमा रहा हूँ इसको माइनस करना है, और ये कौन है, सेमी Circle. फिर मेरे को इस सेमी Circle को भी माइनस करना है। तो जिसे मैंने हाईलाइट किया है, डार्क किया है, आप देखें जब ये दो सेमी सर्कल्स माइनस हो जाएंगी पूरे स्क्वायर में से, तो आपको शेडेड, अनशेडेड 1 और अनशेडेड 3 ही तो मिलेगा, वही तो बच रहा है। Is it clear? बस यही आपको लिखना है यहाँ पर, area of square minus area of two semi circles, बस ये लाइन आपको लिखना है। तो area of square that you know, side square minus area of two semi circle. तो भाई सेमी Circle का एरिया कितना होता है, हाफ पाई आर स्क्वायर. ये टू टू कैंसिल हो गया। साइड कितना दे रखा है सर, 10 सेंटीमीटर। अगर स्क्वायर का साइड 10 सेंटीमीटर तो रेडियस कितना हुआ, 5, क्योंकि डायमीटर जो साइड है वो डायमीटर बनी हुई है। तो मेरे बच्चे स्क्वायर की जो साइड है वो है 10, इसका स्क्वायर पाई लेना हमको 3.14, राइट, और रेडियस हमारा आ गया 5, 5 का स्क्वायर ऐसे। टू सेमी Circle मतलब एक Circle बन जाएगी, तो पाई आर स्क्वायर हो गया। बस इसको आपने सिंप्लीफाई करना है। या आपका 100 माइनस 3.14 मल्टीप्लाई 25, इसको आप जो कैलकुलेशन करोगे तो आपको शेडेड 1 और अनशेडेड 1 और 3 ये दो एरियाज मिल रहे हैं। Similarly, similarly area of what, second and fourth, वो भी सेम होगा, 100 minus 3.14 into 25। Calculation you can do, जो भी यहाँ पे नंबर आएगा that you can write. Therefore required area, अब आपको रिक्वायर्ड एरिया फाइंड करना है। ये जो अभी फाइंड किया है ये रिक्वायर्ड नहीं है, ये तो अनशेडेड है जो नहीं चाहिए। अब इसको माइनस करना है स्क्वायर में से, तो रिक्वायर्ड एरिया कितना होगा, साइड स्क्वायर यानी area of square माइनस जो अनशेडेड आपने ये फाइंड किया है इनको माइनस करना, तो ये दोनों सेम है, तो it is 2 time 100 minus 3.14 into 25, that's all. Side कितना है बेटा, 10, 10 का square minus 200 minus 3.14 into 25। I hope आप इसकी कैलकुलेशन कर सकते हो। सीखना आपको इस क्वेश्चन में यही है कि पहले अनशेडेड रीजन्स का एरिया निकालें, फिर पूरे स्क्वायर में से अनशेडेड का एरिया आपको माइनस करना है, दैट्स ऑल, इतनी सी बात है, ठीक है। तो ये थी बच्चे आज की दो एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट लेक्चर में मैं इस एक्सरसाइज के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा, 4 से 5 क्वेश्चन ही बनेंगे वो, बस ये चैप्टर फिर हमारा क्लोज हो जाएगा। तो बस इन्हीं क्वेश्चंस को बार बार प्रैक्टिस करो, फिर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाएगा, बड़े आराम से आप टैकल कर लोगे उस क्वेश्चन को, ठीक है। तो आज के लिए इतना बच्चे, thank you, bye bye and take care.